नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है ग्रिप नॉलेज स्टडी पॉइंट पर। आज हम लोग इस वीडियो में ssc gd के gk gs के practice set 17 करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग 16 practice set कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। तो आज हम लोग टॉप 25 क्वेश्चंस का टेस्ट लगाने वाले हैं। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लिए हैं मैंने दोस्तों, और आपके एसएससी के प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। सभी को अपना टेस्ट लगाना है और मैं उम्मीद करूंगा कि यह वीडियो आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, आंसर दीजिएगा। स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थीं? A Shrimati Sarojini Naidu, B Shrimati Sucheta Kripalani, C Shrimati Indira Gandhi या फिर डी श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित। आंसर दीजिएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थीं? चलिए, अगर आपने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया है तो आपका आंसर राइट हो जाएगा। श्रीमती सरोजिनी नायडू किसी राज्य की पहली राज्यपाल थीं। याद रखिएगा, उन्हें उत्तर प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया था। श्रीमती सरोजिनी नायडू भारत कोकिला के नाम से प्रसिद्ध थीं। याद रखना है, उन्हें उत्तर प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया था और वो भारत के कोकिला नाम से प्रसिद्ध थीं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आंसर दीजिएगा। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति है। ए आकलन समिति, बी प्रवर समिति, सी लोक से लेखा समिति या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए, जिनका आंसर ऑप्शन सी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक comptroller and auditor general CAG की रिपोर्ट की समीक्षा संसद की लोक लेखा समिति करती है। याद रखिएगा, कैग की नियुक्ति अनुच्छेद 148 के तहत राष्ट्रपति द्वारा होती है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? ए 24 अक्टूबर, बी 24 जनवरी, सी 24 सितंबर या फिर डी 24 दिसंबर। आंसर देना है आप सभी को। क्वेश्चन हमसे पूछा है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। याद रखना है आप सभी को। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी। याद रखना है आप सभी को दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर दीजिएगा। भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन निम्न में से किस राज्य द्वारा किया जाता है? A Punjab, B Maharashtra, C Uttar Pradesh या फिर डी बिहार। आंसर दीजिएगा, भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन निम्न में से किस राज्य द्वारा किया जाता है?
चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन सी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में किया जाता है। याद रखना है दोस्तों आप सभी को, यहाँ देश के कुल उत्पादन का अट्ठाईस दशमलव चार प्रतिशत गेहूँ उत्पादित किया जाता है। कितना? तो अट्ठाईस दशमलव चार प्रतिशत गेहूँ उत्पादित उत्तर प्रदेश में किया जाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है? ए जैथोफिल, बी राइबोफ्लेविन या सी राइबोलोस या फिर डी कैरोटीन। आंसर देना है आप सभी को। क्वेश्चन हमसे पूछा है, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है? चलिए, जिनका आंसर ऑप्शन डी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। याद रखना है आप सभी को, गाय के दूध में हल्के पीलेपन का कारण कैरोटीन नामक प्रोटीन से होता है। याद रखना है आप सभी को, गाय के दूध में हल्के पीलेपन का कारण कैरोटीन नामक प्रोटीन से होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आंसर देना है आप सभी को, अकबरनामा किसने लिखा था? ए अकबर ने, बी बीरबल ने या फिर सी अबुल फजल ने या फिर डी भगवान दास ने। चलिए क्वेश्चन हमसे पूछा है, अकबरनामा किसने लिखा था? चलिए जिन लोगों का आंसर ऑप्शन सी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। अकबरनामा अबुल फजल ने लिखा था। याद रखना है, अबुल फजल अकबर के दरबारी विद्वान कवि थे। याद रखना है आप सभी को, अकबरनामा अबुल फजल ने लिखा है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई? A Kolkata, B Lahore, C Allahabad या फिर डी मद्रास। आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे पूछा है, पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई? चलिए जिन लोगों ने आंसर इसका बी दिया है उनका राइट हो जाएगा। याद रखना है आप सभी को, कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई थी और वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में आयोजित यह कांग्रेस का पैंतालीसवां अधिवेशन था। याद रखिएगा, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में आयोजित यह कांग्रेस का पैंतालीसवां अधिवेशन था। चलिए अगला क्वेश्चन है, रेड क्लिफ रेखा किन दो देशों के सीमाओं का सीमांकन करती है? आंसर दीजिएगा, भारत पाकिस्तान, ईरान इराक या फिर भारत बांग्लादेश या फिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान। आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे पूछा है, रेड क्लिफ रेखा किन देशों की सीमाओं का सीमांकन करती है? चलिए जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया है उनका राइट हो जाएगा। याद रखना है आप सभी को, रेड क्लिफ एक अंतर्राष्ट्रीय रेखा है जो भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमाओं का निर्धारण करती है। और याद रखना है आप सभी को, इसका निर्धारण 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। याद रखिएगा, इसका निर्धारण 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सर रेडक्लिफ द्वारा किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श घोषित करता है? ए मौलिक अधिकार, बी मौलिक कर्तव्य, सी उद्देशिका या फिर डी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे यह पूछा है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श घोषित करता है? चलिए, जिनका आंसर ऑप्शन डी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। राज्य के नीति निर्देशांक सिद्धांत भारतीय संविधान के कल्याणकारी राज्य के आदर्श की घोषणा करता है। याद रखिएगा, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, नरौरा परमाणु शक्ति केंद्र किस राज्य में अवस्थित है? ए महाराष्ट्र, बी तमिलनाडु या फिर सी उत्तर प्रदेश या फिर डी राजस्थान। आंसर देना है आप सभी को। क्वेश्चन हमसे पूछा है, नरौरा परमाणु शक्ति केंद्र किस राज्य में अवस्थित है? चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन सी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। नरौरा परमाणु केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित है। याद रखिएगा, इस नाभिकीय संयंत्र में दो इकाइयां स्थापित की गई हैं, जिनमें कि प्रत्येक की क्षमता 220 मेगावाट है। याद रखना है, प्रथम इकाई उन्नीस सौ इक्यानबे में और दूसरी इकाई उन्नीस सौ बानबे में की गई थी और प्रत्येक इकाई 220 मेगावाट की है। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला खादी मॉल किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? A Jharkhand, B Bihar, C Chhattisgarh या फिर डी महाराष्ट्र। क्वेश्चन हमसे पूछा है, देश का पहला खादी मॉल किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। देश का पहला खादी मॉल झारखंड में स्थापित किया जाएगा। याद रखना है आप सभी को, देश का पहला खादी मॉल झारखंड में स्थापित किया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन सा खनिज एल्युमिनियम का अयस्क है? ए हीमटाइट, बी बॉक्साइट या फिर सी मैग्नेटाइट या फिर डी सिडेराइट। आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे यह पूछा है, कौन सा खनिज एल्युमिनियम का अयस्क है? चलिए, जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया है उनका राइट हो जाएगा। बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क है। याद रखना है, भारत में बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन ओडिशा राज्य करता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है? ऑप्शन ए है वुड का डिस्पैच, बी है हंटर का आयोग या फिर सी है सैडलर आयोग या फिर डी है वार्धा आयोग। आंसर देना है, निम्नलिखित में से किसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है? चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका आंसर राइट हो जाएगा। याद रखना है आप सभी को, शिक्षा संबंधी सुधारों में गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने वर्ष अठारह सौ सत्तावन में वुड का डिस्पैच लागू किया था। याद रखना है, वर्ष अठारह सौ सत्तावन में वुड का डिस्पैच लागू किया था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आंसर दीजिएगा। सीमा पार प्रदूषण या अम्ल वर्षा का कारण है। A hydrogen, B nitrogen oxide और sulphur dioxide, C carbon monoxide या फिर डी कार्बन डाइऑक्साइड। आंसर देना है आप सभी को, सीमा पार प्रदूषण या अम्ल वर्षा का कारण है। चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन बी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। सीमा पार प्रदूषण या अम्ल वर्षा का कारण नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन सेवा की स्थापना कब की गई? चलिए आंसर दीजिएगा, एक जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ को या फिर एक जुलाई उन्नीस सौ छाछठ को या फिर एक जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को या फिर एक जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर को। आंसर देना है। क्वेश्चन हमसे पूछा है भारतीय वन सेवा की स्थापना कब की गई थी। चलिए बिल्कुल, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन बी आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। भारतीय वन सेवा की स्थापना एक जुलाई उन्नीस सौ छाछठ को की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है। A granite, B basalt, C nickel या फिर डी डायोराइट। आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे पूछा है पृथ्वी की केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है। चलिए जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन सी दिया है उनका राइट हो जाएगा। याद रखना है आप सभी को, पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ निकेल है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एटीएम का पूरा नाम है। A automatic teller machine, B automated teller machine या फिर ऑप्शन सी है ऑटोमेटिक टेली मशीन या फिर ऑप्शन डी है ऑटोमेटेड टेली मैकेनिज्म। चलिए आंसर दीजिएगा। चलिए जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया है उनका राइट हो जाएगा। एटीएम का पूरा नाम ऑटोमेटेड टेलर मशीन है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा, ऑटोमेटेड टेलर मशीन है। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल विंडो का कौन सा क्षेत्र मान एवं सूत्र रखता है? A title bar, B menu bar, C formula bar या फिर डी स्टैंडर्ड टूल बार। चलिए आंसर दीजिएगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए डेली दोपहर एक बजे SSC GD के gk gs सेक्शन से एक वीडियो लेके आता हूं, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगी। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, एक्सेल विंडो का कौन सा क्षेत्र मान एवं सूत्र रखता है? चलिए जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन सी दिया है उनका राइट हो जाएगा। याद रखना है आप सभी को, एक्सेल विंडो के फार्मूला बार में मान एवं सूत्र होता है। फार्मूला बार रिबन के नीचे होता है। याद रखिएगा, इसका नेम बॉक्स सेल से रेफरेंस को दिखाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? A Robert Clive, B Warren Hastings या फिर सी विलियम बेंटिक या फिर डी कॉर्नवालिस। आंसर देना है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था?
चलिए, जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया है उनका राइट हो जाएगा। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स था, जो कि 1774 से 1785 ईस्वी के बीच में था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शब्द हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था के किस रूप से साथ संबंध रखता है? ऑप्शन ए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, बी समाजवादी अर्थव्यवस्था, या फिर सी मिश्रित अर्थव्यवस्था, या फिर डी निर्देशित अर्थव्यवस्था। चलिए आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे पूछा है, शब्द हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था के किस रूप के साथ संबंधित है? चलिए, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। शब्द हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था के पूंजीवाद अर्थव्यवस्था से संबंधित है। याद रखना है, शब्द हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था के पूंजीवाद अर्थव्यवस्था से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आंसर देना है आप सभी को। गुप्त वंश के किस राजा को भारत का नेपोलियन कहा जाता था? ए समुद्रगुप्त को, बी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को, या फिर सी श्रीगुप्त को, या फिर डी चंद्रगुप्त प्रथम को। आंसर देना है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता था? चलिए, जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया है उनका राइट हो जाएगा। गुप्त वंश के समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता था। याद रखना है आप सभी को, गुप्त वंश के समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, कलिंग पुरस्कार कौन देता है? ए यूनेस्को, बी ओडिशा सरकार, सी बीजू पटनायक प्रतिष्ठान, या फिर D C S I R. Answer दीजिएगा, कलिंग पुरस्कार कौन देता है? चलिए, जिनका आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। कलिंग पुरस्कार यूनेस्को देता है। याद रखिएगा, कलिंग पुरस्कार यूनेस्को द्वारा दिया जाता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसे फादर ऑफ इंडियन अर्नेस्ट कहा जाता है? ए जे एल नेहरू को, जवाहरलाल नेहरू को, या फिर बी ए ओ ह्यूम को, या फिर सी महात्मा गांधी को, या फिर डी लोकमान्य तिलक को। आंसर दीजिएगा, किसे फादर ऑफ इंडियन अर्नेस्ट कहा जाता है? चलिए, जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन डी दिया है उनका राइट हो जाएगा। लोकमान्य तिलक यानी कि बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अर्नेस्ट कहा जाता है। याद रखिएगा, लोकमान्य तिलक को फादर ऑफ इंडियन अर्नेस्ट कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन है, चाय की खेती की जाती है? ए अम्लीय भूमि में, बी क्षारीय भूमि में, सी लवणीय भूमि में, या फिर डी क्षारीय एवं लवणीय भूमि में। चलिए आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन हमसे पूछा है, चाय की खेती किस प्रकार की भूमि में की जाती है? जिन लोगों का आंसर ऑप्शन ए आ रहा है उनका राइट हो जाएगा। चाय की खेती के लिए अम्लीय भूमि आदर्श भूमि है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चाय की खेती अम्लीय भूमि में की जाती है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पाया जाता है? ए ऑस्ट्रेलिया में, बी कनाडा में, या फिर सी दक्षिण अफ्रीका में, या फिर डी भारत में। आंसर दीजिएगा, यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पाया जाता है? चलिए जिन लोगों ने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया है उनका राइट हो जाएगा। यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। याद रखना है आप सभी को, यहाँ विश्व का 30% यूरेनियम भंडार उपलब्ध है। याद रखिएगा, 30% यूरेनियम भंडार विश्व का यहाँ पर उपलब्ध है ऑस्ट्रेलिया में। तो दोस्तों ये थे आपके SSC GD के gk gs से 25 क्वेश्चंस। आपको हमें बताना है कि इन 25 क्वेश्चन में आपका स्कोर कितना है। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए।